जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का 2.4 का क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट पार्ट। ओके, इसमें हमें दिया गया है दिए हुए समीकरण के अवयव कीजिए। ओके, तो इसके लिए हमें क्या करना है, आगे वाले नंबर और लास्ट नंबर, यानी कि पहले नंबर और लास्ट नंबर को पहले करना है गुणा। ये देखिए बारह एकम बारह, ये पहला नंबर है और ये लास्ट नंबर है, इन दोनों को करेंगे गुणा। अब जो गुणा आया है हमारा उसका हम लेंगे एलसीएम। ये देखिए एलसीएम लिया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री। ओके, तो हमारा एलसीएम आया ये बाहर वाले नंबर। ओके, अब हमें क्या करना है, अब हमें बीच वाले नंबर के ऐसे दो टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर तो बारह आए। बारह क्यों? क्योंकि इन दोनों का गुणाकार आया था बारह, और प्लस या माइनस करने पर आए माइनस सेवन। ओके, फिर से सुन लीजिए, हमें ऐसे दो नंबर ढूंढने हैं कि गुणा करने पर तो आए बारह, क्योंकि आगे और पिछले नंबर को गुणा करने पर आया था बारह, और प्लस या माइनस करने पर आए माइनस सेवन। तो हमने बारह का जो लसा लिया था एलसीएम, उसको हम देख लेते हैं। दो दूनी चार और तीन, तो चार और तीन को यदि हम जोड़ते हैं तो आता है सेवन, और यदि हम उसको गुणा करते हैं यानी कि चार गुणा तीन तो आता है बारह। चार और तीन को यदि हम जोड़ते हैं, देखिए चार और तीन कहाँ से आया, दो दूनी चार, जो हमने एलसीएम लिया था वहाँ से, दो दूनी चार, चार और तीन, ओके, दो टुकड़े, दो नंबर्स, चार और तीन। चार और तीन को यदि जोड़ते हैं तो आता है सेवन, चार और तीन को गुणा करते हैं यानी कि चार तिया बारह, तो इसलिए हमारे दो नंबर होंगे चार और तीन। अब देखिए इसे हम यहाँ लिख देंगे, कैसे लिखेंगे इसे, आगे वाला नंबर आगे, पीछे वाला नंबर पीछे। हमें इसके बीच वाले के दो टुकड़े करने हैं, क्योंकि हमें यहाँ माइनस सेवन चाहिए तो बड़ा नंबर हमारा माइनस का है ना, और दोनों को जोड़ने पर माइनस फोर माइनस थ्री, चार और तीन सात, और चार तिया बारह। तो इस तरह से हमारा ये गुणनखंड हो चुका है। अब हम इसमें से कॉमन निकालेंगे, ठीक है, इसमें क्या कॉमन निकालेंगे, फोर एक्स, फोर एक्स, तो यहाँ हो जाएगा तीन एक्स, यहाँ हो जाएगा माइनस वन। अब जो हमारा ये ब्रैकेट में आया है वही हमारा पिछला ब्रैकेट भी, सेकंड ब्रैकेट भी बनना चाहिए, जो यहाँ है वही यहाँ। तो इसमें से हम कॉमन ले लेंगे माइनस वन, तो हमें मिलेगा तीन एक्स माइनस वन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एक ये वाले ब्रैकेट का नंबर और ये नंबर और इस नंबर को हम डाल देंगे एक ब्रैकेट में। इस तरह से बारह x square minus seven x plus one के जो अवयव हैं वो ये हैं, चार एक्स माइनस वन और थ्री एक्स माइनस वन, ठीक है। अगला देख लेते हैं, अगले में भी सेम पहले आगे वाले और पीछे वाले को करेंगे गुणा, तो क्या हो जाएगा दो तिया छः, ये देखिए, ओके, दो तिया छः। अब छः का लेंगे एलसीएम, ये एलसीएम हो गया दो तिया छः और तीन एकम तीन, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अब हमें बीच वाले के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर तो छः आए और प्लस या माइनस करने पर सेवन आए, ओके। गुणा करने पर छः आए क्योंकि पहले और आखिरी नंबर को हमने गुणा किया था तो छः मिला था, इसलिए इसके ऐसे दो टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर छः आए और प्लस या माइनस करने पर सेवन आए। तो देखिए हमने एलसीएम लिया था ना, तो इसमें आ जाएगा छः और एक, ठीक है, क्योंकि छः एकम छः एकम छः, देखिए छः और एक, छः और एक, छः एकम छः आ जाएगा, ठीक है, और छः और एक सात, छः एकम, तो हमारे नंबर हुए छः और एक, छः एकम छः, और छः और एक को जोड़ेंगे तो आ जाएगा सात, ठीक है। तो हमारे दो टुकड़े हुए छः और एक, क्योंकि छः और एक को गुणा करते हैं यानी कि छः एकम छः तो मिलता है हमें छः, और छः और एक को जोड़ते हैं तो हमें मिलता है सेवन, तो इसलिए हमारे दो टुकड़े हो गए छः एक्स और एक एक्स। अब यहाँ प्लस का है तो बड़ा नंबर प्लस का, ठीक है। तो पहला नंबर और ये आखिरी नंबर, बीच में हमें जो हमने टुकड़े किए हैं वो हमें रखने हैं। अब इन दोनों में से हम कॉमन लेंगे टू एक्स, तो यहाँ रह जाएगा एक्स प्लस तीन, जो यहाँ आया है वही हमारा पीछे भी आना चाहिए। तो इसमें से हम कॉमन ले लेंगे प्लस वन, क्योंकि ये नंबर एज it is है, ठीक है। अब हमारा आंसर क्या होना चाहिए, एक नंबर में एक ब्रैकेट में हम इन दोनों को रख देंगे, है ना, टू एक्स प्लस वन, और इन दोनों ब्रैकेट में से एक ले लेंगे, ठीक है। इस तरह से हमारा एक क्वेश्चन यहाँ ख़त्म होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, जय भारत।